हेलो एफ्रिवन मैं मेतन सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे 26,000 जारखन सरकार के द्वारा जो सिक चकों की रेकूटमेंट आने वाली थे ना उसमें मामला फस गया है क्या है पुरी खबर आपको इस वीडियो में जानक और सरकार पाक साफ आगे निकल जाए मैं फिर से दोरा देता हूँ भारत की समिधान के अनुसार ये देश चलेगा किसी के हिटलर साही से ये देश नहीं चलेगा बाबा सहाब भीम रावामेदकर ने जो समिधान लिखा है उसी के अनुरूप ये देश चलेगा कुछ लोग नीचे कॉमेंट करके बताते हैं मनुवादी लोग भी जो है बाबा सहाब का नाम ले रहे हैं अरे भाया तो तुम्हें क्या प्रोबलम आ गई मैं अगर बाबा सहाब को कोट कर रहा हूँ या उनके द्वारा लिखे किताब का रेफरेंस दे रहा हूँ ये देश में गीता, कुरान, बाइबल, किसी भी किताब से बढ़कर है हमारा सम्मिधान, सम्मिधान सबसे पहले आता है, बांकी सारी किताबे, धार्मिक किताबे बाद में आती है, ये मैं बार-बार कर रहा हूँ, नीचे कुछ जाहिल लोगों ने कॉमेंट करके, कुछ महल को गंदा करने की कोसि पिछले वीडियो में इसलिए मैं साप साप कर देता हूं मेरे लिए देश पहले है धर्मबाद में और संविधान पहले है उसके बाद मेरी धार्मिक आइडेंटिटीज चलिए आपकी जो भी राय है नीचे कमेंट करके आप लिखिए भारत में freedom of speech है अपनी बात को रहने या कि 20 जून को हाई कोट में जेटेट को लेकर जो है नए जेटेट को लेकर जो है सरकार से सवाल पूछे गए थे और इसके जबा में सरकार ने क्या कहा और मामला कहा फंसा है इसके बारे में हम लोग बात करेंगे सबसे पहले ये देख लो आपको newspaper की cutting दिखी होगी और आप उने पढ़ दिया होगा कि 26001 सिक्षक न्युक्ति के प्रस्ताव में नेमावले की अंदेखी यानि कि नेमावले का मतलब होता है सरकार ने जो रूल बनाया है उसे ये फॉलो नहीं कर रहे हैं देखिए सबसे पहले जेटेट 2016 वाले जो भाई भन हमसे बहुत नराज है मु उसी मैंसे 26000 को भाली दे दो तो आप समझ के देखो कि चार लोग एक्जाम में बैठेंगे एक को नौकरी मिल जाएगी मुझे बद एक लोगों से भी ज्यादा को नौकरी मिल जाएगी 26000 की भरती आ रही है और एक लाग भी पद जो है यह जो एक लाग जेटेट वाले हैं कई लोगों का हाई स्कूल में जौब हो गया है कई लोगों का KBS NBS अलग अलग जगव पर दरोगा में जौब लग गई है तो यह लोग ना टीचर की नौकरी नहीं करने वाले हैं तो ऐसे में अब बताओ यह कंपिटिसन आपने कभी भी कहीं देखा है क्या चार लोगों मे आकर अगर कुछ भी बखेडा किया ना तो करारा जवाब दिया जाएगा याद रखना और आप लोगों से भी अनुरेद है कि जो ऐसी बाहियात कॉमेंट करते हैं उनको करारा जवाब दीजी आप देखिए हुआ क्या है मैं आपको फायदा भी बता देता हूँ जो जो जे भले नौकरी कर रहे हैं आपको पता है कितने पारा सिक्षकों ने फरजी सेटिफिकेट बना कर जॉब ली है मुझे पता है अच्छे पारा टीचर भी है हमारे राज में लेकिन बहुत सारे बाहियात टीचर भी है उनके लिए 13,000 सीट क्या हो गई सिक्योर हो गई उसमें से आप जो है एक भी सीट के लिए मारा मारे नहीं कर सकते हो अब बचे हुए 13,000 कुछ पदों के लिए आप जो है मारा मारी करोगे competition रैट रेस जो रहेगा वो 13,000 कुछ पदों के लिए आप कर सकते हो अब देखिए ये तो जेटाट 16 वाले के लिए एक भुरी खबर हो गई जेट 16 वाले के लिए देखिए अच्छी खबर क्यों है न यहाँ पे आप देखोगे आपको समझ में आ जाएगी सारी बाते निमा वली में कह दिया गया कि सम्विधा पे जो भी काम कर रहे हैं यानि कि जो contractual है पारा टीचर है उनके लिए reservation नहीं रखा जा सकता है इस तरह से competition में यहाँ से देख लो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ wait a minute यहाँ से देख लो आप निमा वली में सम्विधा कर्मियों को आरक्षन देने का प्राबधान नहीं है लेकिन जो सरकार ने अधी आचना भेजी है जौब के लिए उसमें कहा कि भाया पारा टीचर को रिजर वेशन देदो तो ऐसे में नुकसान किसका हो रहा है जेट एट सोला वाले का नहीं हो रहा है क्या मैं पूछता हूँ आपसे आपका नुकसान हो रहा है या नहीं हो रहा है और जिनको जेट एट की परिख्षा नहीं देने का मौका मिला है पिछले 7-8 सालों में वो क मजरी हो मेरी बात को, आप सिर्फ अपने एक जॉब के लिए जो हाथ पैर लग चला रहे हो ना, जो और लोग हैं, चार से पांच लाग जिनकी संख्या है, उनके बारे में सोचा है आपने कभी, उन छोटे भाईयों बहनों के बारे में आपने सोचा तो नहीं, सिर्फ और सिर से बने वे घर होते हैं, वो सबसे पहले ढाते हैं, याद रखना, आप नौकरी नहीं ले पाओगे ऐसे में, मैं बद्दु आने दे रहा हूं, रियालिटी बता रहा हूं, देख लो, यहाँ पे मैंने हाइलाइट भी कर रखा है, फंस जाएगा पेच, क्या बात है, तो दे बोलेंगे यह गलत है, और कुछ जेटेट 16 वाले बोलेंगे यह सही है, कुछ जेटेट 16 वाले कहेंगे यह गलत है, तो देखो आपस में लड़ रहे हो न, चार लोग, फायदा किसको हो रहा है, हैमन सोरेन की सरकार को फायदा हो रहा है, आपस में लड़ते रहो, हैमन सोरे सिर्फ आपको गोल-गोल घुमाने ही रहे जिलीबी की तरह अब देखिए जेटट 16 के बाद नए जेटट की बारे में बात करते हैं देखिए हाई कोट में मसला चल रहा है और हाई कोट अब जो है ना अगले वार हेरिंग में अगर सरकार ने टाल मटोल करने की कोशिस करी कम से कम एक जेटट की परिच्छा लेनी होती है पिछले साथ से आठ साल अपनी तीजोरियां भरने में भाजपा जी एम एम कॉंग्रेस के लोग आजसू के लोग लगे हुए थे इन्होंने सरकार ने बच्चों के ऊपर ध्यान नहीं दिया जो छोटे-छोटे बच्चे हैं लोग बेरोजगारी बैठे हुए है तो दोनों मामले में मामला फसा हुआ है बहुत लोग और एज भी हो रहे हैं तो ऐसे में अगर आपको न्यूकती लेनी है तो सबसे पहले सारे लोगों का फॉर्म भरा दो जिन्नोंने बीएड करके रखा है उनसे फॉर्म भर वालो बा उनसे जो घुजर गए ना उनके बारे में बुरा नहीं कहते है लेकिन जघ्रनात मतों ने इतना तेल निकाला ना जैटेट का कि जेटट नहीं लेंगे भाईया जो पहले से पास है उन्हीं को करेंगे उन्हीं को करेंगे ये कहते कहते भगवान ने कहा कि भाईया तुम जेटट मत लेना तुम्हें आ जाओ हेमन सहरेन के जो बहुत प्रिये जगरनात मत होते हैं उनको बोला वापस आ जाओ आपको धर्दी पर रहने की ज़रूत नहीं है तो याद रखना मैंने कहा न जो जूट फरे बैमानी के ईट बने होते हैं घर बने होते हैं वो घर जल्दी धा जाते हैं याद रखिएगा इनी बातों को बुरे का साथ दोगे तो बुरा जğin करिया तो आप लोगों की क्या राय है वो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दिजेगा मैंने जो कहीं बात है आपको कैसी लगी अच्छी लगी तो ठीक है बुरी लगी तो भी ठीक है बिल्कुल सब ये भासा में नीचे अपने बिरोध को दर्ज कराईए, अपने समर्थन को दर्ज कराईए, कोई दिक्कत नहीं है, इस वीडियो को जादा से जादा अपने दोस्तों तक शेयर करिए, उन तक पहुंचाए ताकि उन्हें पता चल सके कि उनका राइट क्या है, उ पट्टा मार रहा है, चलिए, थैंक्यू सो मच